Rahul Gandhi की यात्रा को लेकर Congress पर कभी भी कार्रवाई हो सकती है। Rahul Gandhi हमेशा से अधीरपन की वजह से Congress को फंसा देते हैं। Rahul Gandhi न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, लेकिन Congress के नेताओं को इंसाफ नहीं मिल पा रहा है। नेता पार्टी छोड़कर जा रहे हैं तो कोई पूर्व महिला नेत्री अपने साथ Congress में रहते हुए यौन उत्पीड़न के लिए न्याय मांग रही है, लेकिन Rahul Gandhi उन्हें भी न्याय नहीं दे पा रहे हैं। Congress ने Rahul Gandhi को लॉन्च करने के लिए जो यात्रा निकाली है, उस यात्रा के भविष्य पर राहु काल मंडराने लगा है। Congress के नेता ये समझते हैं कि वो इस देश के मालिक हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देश में अब Modi Sarkar का राज है जो कानून के हिसाब से चलती है, और जिस असम राज्य से यात्रा निकल रही है वहां भी BJP नीति सरकार है और मुख्यमंत्री है Himanta Biswa Sarma, तो कानून के उल्लंघन पर कानून का चाबुक चलना तो तय ही है। ऐसे भी Himanta Biswa Sarma और Rahul Gandhi के रिश्ते जगजाहिर हैं। Himanta Biswa Sarma Rahul Gandhi को निशाने पर लेते रहते हैं। ऐसे में अब तो Sarma को मौका ही मिल गया है, जिसके बाद Rahul Gandhi की यात्रा पर असम में कार्रवाई शुरू हो गई है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा असम में कानूनी पचड़े में फंस गई है। जोरहाट जिला पुलिस ने स्वतः संज्ञान लेते हुए इस यात्रा और इसके मुख्य आयोजक केबी बाइजू पर एफआईआर दर्ज की है। असम पुलिस ने यह एफआईआर यात्रा के लिए चयनित रास्तों पर सरकारी दिशा निर्देशों का उल्लंघन करने पर दर्ज की। पुलिस के मुताबिक जोरहाट से गुजरते वक्त Congress नेता Rahul Gandhi के नेतृत्व में इस यात्रा ने पुलिस प्रशासन के नियमों का उल्लंघन करते हुए निर्धारित रास्तों से हटकर दूसरा रास्ता पकड़ लिया। पुलिस के अनुसार रैली के रास्ते में अचानक भीड़ अनियंत्रित हो गई। यातायात नियंत्रण के लिए लगे बैरिकेड तोड़ने लगी। भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल कांग्रेसियों ने ड्यूटी पर तैनात पुलिसकर्मियों पर हमला भी कर दिया। इस एफआईआर में यह भी कहा गया है कि रैली की वजह से क्षेत्र में भगदड़ और दंगा जैसे हालात पैदा हो गए थे। पुलिस ने रैली आयोजक केबी बाइजू के नेतृत्व वाली रैली पर आपराधिक साजिश के तहत भीड़ को उकसाने का भी आरोप लगाया है। खबर के मुताबिक असम पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि यात्रा को केबी रोड की ओर से जाने की इजाजत नहीं थी। इस रोड पर यात्रा के पहुंचने के कारण हालात काबू से बाहर हो गए। अचानक भारी भीड़ की वजह से कुछ लोग गिर गए और भगदड़ जैसे हालात पैदा हो गए। वहीं असम के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma ने कहा है कि अगर Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा राज्य सरकार के दिशा निर्देशों का उल्लंघन करती है तो उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। सीएम बिस्व ने कहा है कि असम में भारत जोड़ो न्याय यात्रा की योजना बनाने वाली टीम में दो लोगों ने जानबूझकर दिशा निर्देशों का उल्लंघन किया। Himanta Biswa Sarma ने कहा था कि नियमों के उल्लंघन पर एफआईआर दर्ज होगी और चुनाव बाद वो गिरफ्तार भी कराएंगे और अब कार्रवाई भी शुरू हो गई है। ऐसे में Congress के नेताओं की मुसीबत बढ़ सकती है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।